नमस्कार दोस्तों, आज हम डिफरेंस लेकर के आए हैं। डिफरेंस किसमें किसमें यार, past indefinite tense and the present perfect tense. यार कुछ सेंटेंस ऐसे आते हैं ना जो दिखने में लगभग सेम होते हैं, बस कंफ्यूज हो जाते हैं हम लोग कि यह past indefinite tense का है कि यह present perfect tense का है। कुछ चीज़ें तो बड़े आसानी से पकड़ जाती है दोनों में differences, लेकिन कहीं कहीं पर ये बातें कंफ्यूज कर जाती है। कहीं कहीं पर ऐसे सेंटेंस आ जाते हैं ना कि टोटल का टोटल कंफ्यूजन क्रिएट कर जाता है। ओके, हम लोग उसी टॉपिक को समझेंगे कि जहाँ पर कंफ्यूजन आते हैं। ओके, पहले हम लोग पहचान समझते हैं हिंदी में, क्योंकि हिंदी और इंग्लिश दोनों तरीके से हम लोग समझेंगे कि differences कैसे करते हैं। और देखो हिंदी में यदि पहचान देखते हैं तो इसका ता था ती थी ते थे, तो ठीक है, ता था ती थी ते थे, लेकिन उसके साथ साथ आ ई ए भी आते, आ ई ए, जैसे ता था कैसे आते थे, खाता था, जाता था, आता था, नहाता था, जैसे खा, हम्म, फिर से पीता था, सोता था, इस तरीके से आ ई एक मतलब आ का मात्रा का, जैसे खाया, खाई, आ ई ए गया, गई, सोया, सोई, आए, ये सब बातें जो सिंपल सी बात है, ता था आएगा या आ ई ए के मात्रा आएंगे। लेकिन present perfect tense की बात करते हैं तो इसका पहचान देखते हैं, चुका है, चुकी है, चुकी, टोटल कंफ्यूजन यहाँ पर नहीं है। ता था ती थी ते थे, और यहाँ पर चुका है, चुकी है, चुके, यहाँ पर तो कोई कंफ्यूजन। दिक्कत क्या है, जहाँ पर या है, ई है, ए है, और यही जो हमको पूरा का पूरा कंफ्यूज क्रिएट कर देते हैं। इसमें ध्यान से देखिएगा, आ ई ए का मात्रा के बाद है की बात नहीं आएगी, और यहाँ पर है हूँ है की बात आएंगे। जैसे ता था तो पकड़ा गया तुरंत, हाँ के पास indefinite tense है, लेकिन यहाँ पर खा चुका है, खा लिया, चुका है, चुकी आया है, तो तुरंत पकड़ लेंगे कि यहाँ present perfect tense है। लेकिन जैसे आ गया खाना खा लिया है, है हमको देखना ही होगा, है मेरे को तो देखना ही होगा कि है वहाँ पर है कि नहीं है। यदि वहाँ पर है नहीं है तो समझ लेना वह क्या है, past indefinite tense का। यदि है है तो समझ लेना present perfect tense का। क्योंकि देखते हैं वह खाना खाया और वह खाना खा लिया, वह गया, वह गया है, तो ये दोनों में कोई ज़्यादा कंफ्यूजन की बात नहीं, बस वहाँ पर चीज़ें क्लियर करना है कि है प्रेजेंट है कि नहीं है। ओके, रिकॉग्नाइजेशन देखते हैं past indefinite tense का रिकॉग्नाइजेशन जो है वो अब सेकेंड फॉर्म यूज होता है, और हेल्पिंग और यहाँ पर क्या होती है, did होता है। बल्कि present perfect tense में क्या होता है, रिकॉग्नाइजेशन में has have के साथ वर्ब के थर्ड पर टोटल इंग्लिश का तो कुछ भी मैच होने वाले नहीं है, क्योंकि present perfect में has have आएंगे और यहाँ पर जो वर्ब के सेकेंड फॉर्म did आएंगे। इंग्लिश में तो differences इसको समझना बहुत ही आसान है, लेकिन हिंदी में वही जो आ जाते हैं जहाँ पर है मेरे को ध्यान से देखना होगा और चीज़ें क्लियर हो जाती है। कुछ एग्जाम्पल समझते हैं तब चीज़ें बड़े आसानी से हम लोगों को क्लियर होती चली जाएगी। ओके, देखिए यहाँ पर मैंने कुछ एग्जांपल लिखी है past indefinite tense के और present perfect. चीज़ों को समझेंगे बड़ी आसानी से क्लियर होते जाएंगे। वह बच्चों को पढ़ाता था, देखिए सिंपल सा ता था आया तो आराम से बना दिया ही, उसके बाद सब सेकेंड फॉर्म। देखिए वह बच्चों को पढ़ाता था, ही टॉट द स्टूडेंट, वह बच्चों को पढ़ाता था, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। वह खाना खा लिया है वह या वह खाना खा चुका है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, he has eaten the food. लेकिन जैसे अगला वाला देखो, वह घर गया, वह घर गया, अब तो दिक्कत आ गया, वह घर गया मतलब आ ई के मात्रा गया, वह घर गया, या आप देखो इसी को तुम घर चले गए हो या वह घर चला गया है या वह घर जा चुका है, है की बात आएगी। और present perfect tense में कोई भी काम होता है ना, ये परफेक्ट की बात करेगा, कोई भी काम को पूर्ण रूप से खत्म होने की बात होगी तो वहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, सिंपल सा present perfect की बात होती है। ओके, और ये एक चीज़ और बात है, यहाँ पर present perfect के जो एक्शन होते हैं ना, ऐसा लगता है कि तुरंत अभी अभी ये काम समाप्त हुए हैं, अभी अभी मैंने बच्चों को पढ़ाया है और आप, आप पढ़ाइए, मैंने बच्चों को पढ़ाया है अब आप पढ़ाई, बच पढ़ाया है मतलब पूरा का पूरा अभी काम समाप्त हुआ। मैंने खाना खा लिया है यार, मैंने खाना खा लिया, देखिए अभी का अभी ये काम समाप्त हुआ है। इस प्रकार से देखेंगे तो वो present perfect में तुरंत का तुरंत अभी कुछ समय हुआ रहता है काम को समाप्त हुआ, तो उसको मैं परफेक्ट के तरीके से बोलता, लेकिन past indefinite tense में लंबा लंबा समय बीत जाते हैं। जैसे वह घर गया, वह घर गया, देखो पता नहीं कब का गया, वह घर गया, एक घंटा हो गया, दो घंटा गए, लेकिन तुम घर चले गए हो तुरंत अभी गए हो, अथवा फोन करके पूछ अच्छा तुम घर चले गए हो, हाँ मैं घर चला गया हूँ। ओके, तो ये तुरंत की बात आएगी, ये जो लंबा लंबा समय की बात आती, तो लंबा लंबा समय की बात आएगी तो वहाँ पर past indefinite tense, और तुरंत मतलब है हूँ लगेगा तो समझ लेना वहाँ पर क्या है, present perfect tense है। ओके, past indefinite tense में हमने देखा कि वह आपके सेकेंड फॉर्म आती है, वह बच्चों को पढ़ाता था, ही टॉट द स्टूडेंट्स, वह घर गया, ही और गो का second form went, he went to home. मैंने बच्चों को पढ़ाया तो I have, ये गलत देखो मैंने लिख दिया क्योंकि पढ़ाया आई ई का मात्रा नहीं आना चाहिए, तो I have यहाँ पर ये गलत हो गया। I taught the student, I taught the students, मैंने बच्चों को पढ़ाया। उसने एक मोबाइल खरीदा तो ही बॉट अ मोबाइल, ही बाई का second form bought, he bought a mobile, क्योंकि past indefinite tense में वो आपकी सेकंड फॉर्म तो आती ही आती है। ओके, ही बॉट अ मोबाइल, उसने एक मोबाइल खरीदा, सिंपल सा है, past indefinite tense हम लोगों ने इतना देखा। ओके, अब रघुवीर present perfect में यहाँ पर है, ध्यान से देखना है, या खा लिया है या जा चुका है, है है कि नहीं है। वह खाना खा लिया, it means he has eaten the food, क्योंकि है यहाँ पर है। तुम घर चले गए हो या तुम घर जा चुके हो, तो you have gone to home. मैं बच्चों को पढ़ा चुका हूँ या मैं बच्चों को पढ़ा लिया हूँ, तो I have taught the students. मैंने उनसे आज मिला है तो I have met today, I have met today, मैंने उनसे आज मिला, I have met today, मैंने आज उनसे मिला है। वह स्कूल से आ गया है, it means he has come from the school, he has come from the school. तो differences क्या है इन दोनों में, यहाँ पर है देखना और यहाँ पर है, वहाँ पर प्रेजेंट ही नहीं है। Okay, there is not more difference यार, कुछ भी ज़्यादा डिफरेंस की बात नहीं है। English में तो बड़े आसान है, हैज़ have के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, English में कोई पहचान की जरूरत है नहीं। और हिंदी मीडियम में भी वही हिंदी का जो सेंटेंस है ना उसी में कन्फ्यूजन होता है, मैंने उसको खोल करके बता दिया। I think आपको क्लियर हो गया होगा। ओके।